नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी कचीर परीचेत दोस्तों पस्थित हूं दोस्तों आप सभी कि सेवा में कुछ महत्यों पूर्ण जानकारियों को ले करके जेहां दोस्तों काली मिर्च डाइट में मिर्च का सेवन सेक्स ड्राइब को स्पाइसी बनाने के लिए बेहतरीन विकल्प है दोस्तों इसके सेवन से शरीर में एंडोर्फिन नामक केमिकल बनता है जो मूड अच्छा बनाता है और कामेच्छा भी बढ़ाता है और आपकी य प्रहेद मिलाकर दिन में तीन से चार बार चाटें खासी दूर हो जाएगी दोस्तों। जहां दोस्तों आज हम जान रहे हैं काली मिर्च के गुणों के बारे में। बैठने पर जहां दोस्तों काली मिर्च को घी और मिश्री के साथ मिला कर चाटने से बंद गला खुल जाता है और आवाज सूरिली हो जाती है दोस्तों आठ दस काली मिर्च पानी में उबाल कर इस पानी से गरारे करें इससे गले का संक्रमड खत्म हो जाएगा दोस्तों तचारोग में काली मिर्च को घी में बारीक पीश कर लेप करने से दाद, फोड़ा, फुनसी, इत्यादी रोग दूर हो जाते हैं दोस्तों पेट के कीड़े दूर करें जहां दोस्तों, यदि पेट में कीड़े की समस्या हो तो थोड़ी सी मात्रा में काली मिर्च के पाउडर को एक गलास छांच में घोल कर पी लें या फिर किश्मिश के साथ काली मिर्च दिन में तीन बार खाएं आपको लाव होगा दोस्तों पेट के कीड़े मर जाएंगे दोस्तों आँखों के लिए जहां दोस्तों यदि आँखें कमजोर हैं तो काली मिर्च को पीश कर उसका पाउडर बना लें और देशी गाय के घी के साथ मिला कर नियमित रूप से सेवन करें आपकी आँखों की कमजोरी दूर हो जाएगी दोस्तों गठीया रोग में जो लोग गठीया रोग की समस्या से परेशान हैं वे तील के तेल को गर्म करके काली मिर्च मिलाएं और इसे गठीया वाली जगह पर मालिश करें ऐसा करने से दर्द में आराम मिलेगा दोस्तों सांस संबन्धी परेशानियों में यदि सांस संबन्धी कोई परेशानी हो तो पुदीना की च्छाई में काली मिर्च डाल कर सेवन करें आपको लाब होगा दोस्तों चेहरे के लिए काली मिर्च खाने से चेहरी की समस्याएं जैसे दाग धब्बे और स्किन की बिमारियां ठीक हो जाती हैं दोस्तों बववासीर में फैदे मंद्ध यहाँ दोस्तों बववासीर की समस्या से परेशान लोगों के लिए काली मिर्ज दवा से कम नहीं है जीरा, चीनी और काली मिर्ज के दानों को फीस कर पाउडर बना लें और इसे सुबह शाम खाएं दोस्तों ये पाउडर बावा सीर की परेशानियों को ठीक करता है लेकिन इसके लिए आपको जंक फूट्स और ओली फूट्स से दूर रहना होगा दोस्तों दातों की परेशानी दातों की सभी प्रकार की समस्याएं जैसे दात दर्द दात खराब होना आदी काली मिर्च से ठीक हो जाते हैं दोस्तों दातों में दर्द होने पर काली मिर्च के दानों को चबाना चाहिए इससे दात दर्द ठीक होने लगता है यदि दातों में पाईरि यूज़ीयादाश्ट कमजोर होने की समस्या है तो शहच काली मिर्च का पाउडर मिला कर दिन में दो भार सेवन करें आपको लाव होगा दोस्तों, पेट में गैस और एसेडीटी में फाइदे मन्द जी हाँ दोस्तों पेट में गैस और एसीडीटी की समस्या होने पर आप तुरंत निम्भू के रस में काली मिर्च का पाउडर और नमक पीएं यह नुस्खा आपकी अपच और गैस की समस्या को पल भर में दूर कर देगा दोस्तों जुकाम और खांसी से राहत खांसी होने पर शहद के साथ काली मिर्च के दाने को खाएं ऐसा दिन में तीन बार करें काली मिर्च का तीखापन गले और नाक की समस्याओं को पल भर में ठीक कर देता है काली मिर्च जुकाम में बेहत फायदे मंद होती है इसलिए दूद में थो काली मिर्च बेहत फायदे बंन है दोस्तों यदि आपको high blood pressure की समस्या है तो रोजाना खाने के बाद एक चमन्मच काली मिर्च एक गलास पानी के साथ पिए आपका blood pressure कंट्रोल हो जाएगा दोस्तों तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि एक काली मिर्च हमारे लिए कितने सारे फायदे लेकर क्याती है कितने सारे लाफ देती है हम लोगों ठीक इसी प्रकार से हम अगली बार आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछ एक और महतुपूर और शदियों को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों